आज बनाएंगे बहुत ही हेल्दी, टेस्टी, glutenfree और इजीली डाइजेस्टेबल, रुई से भी ज़्यादा सॉफ्ट ज्वार और मूंग दाल की idli, जो खाने में तो टेस्टी है ही, डाइजेशन में भी बहुत हल्की है। इसे हम थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाएंगे जिससे इसकी सॉफ्टनेस दोगुनी हो जाएगी और मैं आपको कंपेयर करके दिखाऊंगी कि क्या डिफरेंस आता है। और हाँ, इसी बैटर से ना हम क्रिस्पी डोसा भी बना सकते हैं। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके एक छोटा सा कमेंट ज़रूर लिखें। बहुत सारी छोटी छोटी सी टिप्स भी शेयर की है, तो आप वीडियो को प्लीज़ स्किप ना करें। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए हम ज्वार के दाने ही यूज़ करेंगे। ये glutenfree है, फाइबर, आयरन, प्रोटीन, कैल्शियम से लोडेड और साथ ही में बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स भी होते हैं। तो ये हमारे heart health, digestion, bones, skin, immunity के लिए बहुत ही अच्छा है। और अगर हम इसे रेगुलर लेते हैं ना तो ये ब्लड शुगर को मेंटेन करता है और वेट लॉस में भी काफ़ी हेल्प करता है। साथ ही मैं ले रही हूँ मूंग की दाल। जनरली हम डोसा, idli वगैरह बनाने के लिए उड़द की दाल को यूज़ करते हैं, लेकिन जिनको इन्फ्लेमेशन, पेन, अर्थराइटिस या फिर गैस, ब्लोटिंग या डाइजेशन इश्यूज़ होते हैं ना, उनके लिए उड़द की दाल थोड़ी सी हैवी हो जाती है डाइजेशन के लिए। बैटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कटोरी ज्वार ले लिया है और इसको हमें अच्छे से धो लेना है। अगर आप सोच रहे हैं ना कि ज्वार को पीसना मुश्किल हो जाएगा तो ऐसा नहीं है। जब ये अच्छे से भीग जाएगा ना तो ये आराम से पिस भी जाता है मिक्सी में। इसको दो तीन पानी से अच्छे से मैंने धो लिया है और इसे ना हम कम से कम आठ घंटे के लिए या फिर रात भर के लिए ज़रूर भिगाएँ। किसी भी मिलेट को हमें कम से कम आठ घंटे ज़रूर भिगाना चाहिए। अब दूसरे बोल में डाल रही हूँ एक कटोरी मूँग की दाल और साथ ही में एक छोटा चम्मच मेथी के दाने डाले हैं। आप चाहें तो दोनों चीज़ों को साथ में भी भिगा सकते हैं। दाल को भी अच्छे से दो तीन पानी के साथ धो लेंगे और फिर इसे भी भिगाना है। दाल वैसे जनरली ना दो तीन घंटे में भीग जाती है, लेकिन हम दोनों चीज़ों को साथ में ही भिगा देंगे। अब मैंने उसी कटोरी से एक कटोरी ले लिया है पोहा। ये मोटा वाला पोहा है। इसे हमें बैटर पीसने के आधे घंटे पहले भिगाना है और अगर आपके पास टाइम नहीं हो उस समय तो आप अभी भी इसे भिगा सकते हैं। सारी चीज़ों को मैंने करीब दस बजे मॉर्निंग में भिगाया था, तो अभी छः या सात बज रहे हैं रात के। तो अब हम बैटर को तैयार करते हैं और पोहा भी मैंने आधे घंटे के लिए पहले भिगा दिया था। ज्वार का पानी निकाल कर मैं इसको मिक्सी जार में डाल रही हूँ। अब हम इसे ना ग्राइंड करने के लिए पानी डालेंगे। तो पानी ध्यान रखें ना, कोशिश करें कि ठंडा पानी डालें या फिर ना बेस्ट रहेगा कि आप इसमें आइस क्यूब्स डाल दें, क्योंकि जब हम ग्राइंड करते हैं ना तो हीट से बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है ये बैटर, तो फर्मेंटेशन में इम्पैक्ट आता है। ज्वार को मैंने सेपरेटली एक बार पीस लिया था। अब इसी में मैं डाल रही हूँ मूंग की दाल और पोहा, क्योंकि ज्वार को पीसने में थोड़ा सा टाइम लगता है, दाल बहुत फटाफट से पिस जाती है। और आप कभी भी कोई भी तरह की दाल पीसे ना तो आप उसमें ज़रूर डालें आइस, इससे ना बैटर बहुत ही क्रीमी और बहुत ही अच्छा बनता है और हीटअप नहीं होगा, तो उससे फर्मेंट अच्छा होगा। बैटर हमने एकदम फाइन पीस लिया है और अब ना इसे साफ हाथों से हमें मिक्स करना है। आप चाहें तो किसी विस्कर या फिर स्पून से भी कर सकते हैं, लेकिन जब हम हाथों से इस तरह से रब करते हुए मिक्स करते हैं ना तो हमारे हाथों में जो एयरबॉर्न बैक्टीरियाज वगैरह होते हैं वो इस बैटर में मिक्स होंगे और इससे ना फर्मेंटेशन में काफ़ी हेल्प होगा। और जब भी हम कोई भी फर्मेंटेड फूड बनाते हैं उसमें बी ट्वेल्व की क्वांटिटी बहुत बढ़ जाती है। तो प्लीज़ कोशिश करें कि आप मील्स को थोड़ा सा प्लान आउट कर लें और फर्मेंटेड फूड को ज़रूर अपनी डाइट में इंक्लूड करें, तो फिर हमें बी ट्वेल्व की गोलियाँ नहीं लेनी पड़ेगी। और वेजिटेरियन में जनरली बी ट्वेल्व की कमी होती है तो इसको हम बहुत इजीली कवर कर सकते हैं। मैंने इसे एक मिनट के करीब फेंट लिया है। बैटर थोड़ा सा लाइट भी हो गया है। अब हम इसको कवर करके रात भर के लिए फर्मेंट होने के लिए छोड़ रहे हैं। कम से कम आठ से दस घंटे के लिए अच्छे से इसको हम फर्मेंट कर लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट डे मॉर्निंग बैटर हमारा एकदम अच्छे से फर्मेंट हो गया है। हमने इसमें मूंग की दाल यूज़ की थी। अगर आपको मूंग की दाल नहीं यूज़ करनी है तो आप सेम क्वांटिटी में उड़द की दाल को भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी कारण से आप उड़द की दाल नहीं खा सकते तो आपने देखा ना बैटर एकदम परफेक्टली बनता है मूंग की दाल से भी। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और थोड़ा सा पानी भी डाल रही हूँ। बैटर की थिकनेस को एडजस्ट कर लिया है, जैसे हम रेगुलर idli वगैरह बनाते हैं ना, सेम वैसा ही चाहिए हमें। अगर आपको किसी पॉइंट पर लगे कि बैटर अच्छे से फर्मेंट नहीं हुआ है, लाइट नहीं फील हो रहा है, तो आप इसमें आधा छोटा चम्मच इनो भी डाल सकते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं, बस आधा छोटा चम्मच या एक चौथाई छोटा चम्मच। तो अब idli बनाने के लिए आप चाहें तो सिर्फ रेगुलर idli मोल्ड्स में बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर ना अलग तरीके से बनाया है। एक कपड़ा ले लिया था कॉटन, उसको बीच में होल कर दिया है और idli स्टैंड के नाप से इसको कट कर लिया था। अब हम इसे रख देंगे idli मोल्ड पर। कोई ऑयल वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है, कोई ग्रीस नहीं करना है। इससे ना हमारी जो idli है ना वो एकदम सुपर सॉफ्ट बनेगी। ये इतना सा डिफरेंस ही ना आपके idli के टेक्सचर को बहुत अलग कर देगा। मैं आपको आगे दिखाऊंगी। मैं कोशिश करती हूँ कि आपके साथ बहुत सारी हेल्दी और टेस्टी रेसिपी शेयर करूँ। मैं रोज़ नए नए एक्सपेरिमेंट्स करती रहती हूँ और जब आप सबके कमेंट्स आते हैं कि ये रेसिपीज़ आपके लिए कितनी हेल्पफुल है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। प्लीज़ रेगुलर बेसिस पे कमेंट्स ज़रूर किया करें, मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है कि मैं और भी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर कर सकूं। बैटर को मोल्ड में डालते ही हमें तुरंत इसे स्टीम करना है, तो मैं इसे बारह से पंद्रह मिनट के लिए स्टीम कर रही हूँ। मुझे बाद में ध्यान आया कि मैं आपको दूसरा वाला ऑप्शन भी करके दिखाऊँ जब हम बिना कपड़े के बनाते हैं। तो मैंने दो idli वैसे भी बना के ट्राई की है। मैं इसका डिफरेंस आपको आगे दिखाऊंगी। अब idli हमारी अच्छे से स्टीम हो गई है, इसको बस दो मिनट के लिए छोड़ देंगे और फिर हम इसे डीमोल्ड करेंगे। मैंने रिसेंटली आपके साथ बिना उड़द दाल का क्रिस्पी डोसा और रागी डोसा, साथ ही ना बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम सी ज्वार की रोटी की रेसिपी शेयर की थी। आप सबको बहुत पसंद आई थी। अगर आपने मिस कर दी है तो प्लीज़ उसे ज़रूर चेक करें। अब हम इसको डीमोल्ड करते हैं। बहुत मज़ा आता है इसको डीमोल्ड करने में। बस आराम से ना कपड़े को ऐसे हटाएंगे और ये देखिए एकदम बढ़िया से डीमोल्ड हो गई है। और अगर आपको लगे ना कि चिपक रही है तो हल्का सा पानी का छींटा मार सकते हैं कपड़े के ऊपर, तो वो बहुत ईजीली बिना हाथ लगाए ही निकल जाएगी। तो idli बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी सी बनी है, मैं आपको दिखाती हूँ।
और ये जो कपड़े हैं ना, इसे आप सालों साल भी यूज़ कर सकते हैं। बस धो लें और धो के आप इसको वापस से रीयूज़ कर लें। idli हमारी एकदम सॉफ्ट बनी, आप जाली देख सकते हैं। अगर आपके पास कपड़े की फैसिलिटी नहीं है तो ज़रूरी नहीं है कि आप इस तरह से ही बनाएं ये ज्वार की idli, आप नॉर्मली भी बना सकते हैं। मैं बस आपको ना डिफरेंस बताऊंगी दोनों में, वो भी बहुत ही सॉफ्ट बनती है। ये देखिए मैं डीमोल्ड करती हूँ, ये वाली भी सुपर सॉफ्ट बनी है, ये वाली भी आप देख सकते हैं एकदम स्पॉन्जी है। लेकिन ना जब हम दोनों को कंपेयर करते हैं तो आप इसमें जाली का टेक्सचर देखिए, दोनों की जाली जो बनी है ना वो एकदम डिफरेंट है। तो ये जो कपड़े पे हमने बनाई ना वो अलग ही टाइप की इसमें सॉफ्टनेस होती है, बहुत ही मज़ा आता है इसको खाने में। ये देखिए एकदम रुई जैसी मुलायम और बहुत ही टेस्टी लगेगी ये। तो आप एक बार ना इस तरह से ट्राई करें। आप जो भी रेगुलर idli भी बनाते हैं ना उसको भी इस तरह से कपड़े पे बनाकर देखें, आपको डिफरेंस पता चलेगा। तो idli तो हमारी बन के तैयार है। अब आप इसे अपनी फेवरेट चटनी या सांभर किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। मैं इसे सर्व कर रही हूँ एक स्पेशल चटनी के साथ, जिसकी रेसिपी मैं आपके साथ जल्दी ही शेयर करूँगी। रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, glutenfree है, बहुत ही हेल्दी भी है और बहुत टेस्टी भी है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। और भी मज़ेदार और हेल्दी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और एक छोटा सा कॉमेंट ज़रूर लिखें। अब मैंने सोचा कि इसी बैटर से ना आपको डोसा भी बना के दिखा देती हूँ। तो मैं एक डोसा का बैटर भी रख लिया था थोड़ा सा, बस इसे हल्के प्रेशर से हम जैसे राउंड राउंड सर्कुलर मोशन में डोसा बनाते हैं ना, बस उसी तरह से हम इसको घुमाते जाएंगे और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार सा हमारा डोसा भी बनके तैयार हो जाएगा। हल्का सा सिक जाए तो फिर इसमें ऑयल या घी लगा सकते हैं आप। और ये देखिए एकदम क्रिस्पी, बहुत ही बढ़िया सा गोल्डन कलर भी आया है इस डोसे में और परफेक्टली क्रिस्पी डोसा बना है। तो अगर आपको डोसा पसंद है तो आप इसी बैटर से डोसा भी बना सकते हैं। आपको आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मेरे वीडियोज़ को शेयर करें और मुझे ग्रो करने में हेल्प करें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। प्लीज़ अगर आपको रेसिपीज़ पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.